हाई प्रेंट्स मैं अनिल के कुमार इंप्रेंट NLP Master Life Coach आज आपका अपने YouTube चैनल पर श्वागत करता हूँ दोस्तो इस वीडियो के end तक आप meditation के बारे में वो सभी चीजे जान पाऊगे जो एक meditation beginner को जरूर्ट होती है दोस्तो meditation, mind को control करने के लिए meditation मेरी life की सबसे बहतरिन एडवाईज रही है जबसे मैंने improve करना शुरू किया तो meditation एक बहतरिन mental टूल रहा है जिससे आप अपनी life में बहुत आगे तक बढ़ सकते हैं इसके बहुत से benefit होते हैं, कुछ benefit तो आपको हैरान कर देंगे meditation आपको self control देता है, आपके anxiety को कम करता है, stress को कम करता है, आपके anger को कम करता है इससे आपकी health बहतर होती है, आपको नीद अच्छी आती है और आपका focus भी बढ़ जाता है लेकिन ये सब तो उपर के benefit हैं, जो deep benefit होते हैं, वो तो ultimate होते हैं आप अपनी life के हर situation को बहुत ही काम तरीके से handle करना शुरू कर देंगे आपका break up हो जाए, चाहे आपकी job चली जाए, आपको कोई फरक नहीं पड़ेगा आप बिलकुल स्यानती से अपनी life को आगे बढ़ाते चलेंगे इससे आप अपनी addition से भी चुटकारा पा सकते हैं और आप अपनी surrounding को पूरी तरह से feel करेंगे लेकिन आज कर एक problem है कि लोग meditation को बहुत complicated समझते हैं basic meditation बहुत ही simple होता है आज इस video में मैं आपको हर चीज बताऊंगा कि किस तरह से एक beginner अपने meditation की life को शुरू कर सकता है किस तरह अपने साथ में वो associate हो सकता है आपको तीन चीजों पर ध्यान रखना होगा जो आपको meditation में पूरी तरह सायता करेंगी इससे पहले कि मैं आगे बढ़ू मैं आपको बताना चाहूँगा कि meditation होता क्या है simplest way में यदि मैं आपको कहूँ तो meditation अपने दिमाग को शांत करना होता है पहले चीज जो ध्यान में रखने वाली होती है वो होती है आपका environment आपने लिए एक comfortable जगे ढूढ़िए बैठने के लिए इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि आप chair बैठेंगे या आप नीचे बस ध्यान ये रखना है कि आपने अपनी back को straight रखना है अपनी read की हड़ी को सीधा रखना है यदि आप लेट जाते हैं तो लेटने पर आपको नीद आ सकती है जो हम नहीं करेंगे क्योंकि हमने ध्यान करना है तो इसलिए हम अपने read की हड़ी को सीधा रखेंगे आप ध्यान रखें कि आपके पास कोई disturbance या distraction ना हो ताकि आप शांती से बैट सके शुरुआत में आप 10 से 15 मिनिट का meditation कर सकते हैं उसके लिए आप अपने phone में timer set कर सकते हैं मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि यदि आप beginner हैं तो आप 20 मिनिट से ज़्यादा meditation ना करें बैक्राउंड में आप कोई instrumental relaxing music बचा सकते हैं जिससे की आपका ध्यान बाहर की आवाजों पे ना जाए next point है जिसमें actual meditation की technique जिसको बहुत से लोग बहुत से तरीकों से बताते हैं और आज मैं आपको simplest तरीके से बताऊंगा जिससे की आप खुद meditation कर पाएंगे दोस्तों आपकी आँखें होती हैं आपके दिमाग की information का द्वार तो सबसे पहले कॉमलता के साथ आप अपनी आँखों को बंद करें और गहरी सांस लें और अपने ध्यान को अपनी सांसों पे लगाएं और देखें किस तरहें से oxygen आपके अंदर जा रही हैं किस तरहें से आपके lungs में एक फुलावट आती है उस फुलावट को उस sensation को अपने सरीर में महसूस करें और ध्यान दें कि जब वो हवा आपकी body से निकलती है आपके सरीर की सारी tension बाहर निकलती हवा के साथ बाहर निकल जाती है और अपने ध्यान को अपने सांसों पर लगाए रखे आपका ध्यान अकसर दूसरी चीजों पर बार बार जाएगा लेकिन उसको बार बार पकड़ के वापस लाना है ये केवल आपके साथ ही नहीं हो रहा ये हर beginner के साथ शुरू में होता है आपके पास विचार आ रहे होंगे कुछ समय जब आप meditation कर रहे होंगे तो आपके पास कोई काम याद आएगा कोई important phone याद आएगा या कोई important ऐसा काम याद आएगा कि ये तो करना था और आपका उठने को मन करेगा लेकिन वहाँ पर अपने मन को अपनी सांसों पे लेकिया आना है यदि आपका ध्यान बार-बार भटक रहा है तो उपर आई बटन पर मेरी पुरानी वीडियो का लिंक है जिसमें मैंने ये बताया है कि अपने thoughts को कैसे control करें अपने विचारों को कैसे शुन करें वो वीडियो देख लिजेगा आपको ध्यान करने में मदद होगी Next, meditation आपको सिखाता है आपके mind को control करना आपके पास आ रहे दिन भर के कच्डे को filter करना और अपने thoughts को filter करके productive और positive thoughts अपने लिए इखटे करना आप हर रोज meditation करते समय यह द्यान दे कि जितना आसान आप इस meditation को बना सकते हैं आप बनाईए मेरी NLP की वक्षोप में मैं लोगों को कम शमय में बहतर mind control करना peak performance करना ही सिखाता हूँ तो आप भी इसके अंदर आपके घर में किसी corner में एक ऐसा fix जगे बनाईए जहां पर आप हर रोज meditation करेंगे और अपना time भी fix कीजिए कि इतने बज़े आप meditation करेंगे उससे आपको एक आदत पड़ेगी और हर रोज सुबह उठकर नेते किरियाएं करके हलका फुलका वयायाम करके आप meditation कर सकते हैं क्योंकि सुबह आपका conscious mind इतना active नहीं होता और शुबह आप अपने subconscious mind को आसानी से access कर सकते हैं और जब आपका time अप हो जाए तब आप अपने दिन चरिया के कारियों में लग सकते हैं बेसिकली आपको वो सब कुछ करना है जिससे कि आपको meditation करने की आदत पड़ जाए अब आता हूँ तीसरे point पर meditation में consistency बहुत important है इसका मतलब है कि आप हर रोज meditation करें यदि आप हपते में दो दिन जिन में जाते हैं तो उससे आपकी सेहत पर कोई फरक नहीं पड़ेगा उसी तरह यदि आप हपते में दो तीन दिन meditation करते हैं या casual meditation करते हैं तो आप उसका फाइदा नहीं उठा पाएंगे इसलिए एक consistency रखिए लगाता रखिए थोड़ा समय कीजिए लेकिन regular कीजिए और जब आप regular करेंगे तो आप इसका अनुपम benefit अपने अंदर महसूश करने लगेंगे अब मैं आपको बताता हूँ कि ज़्यादा तर लोग meditation को continue क्यों नहीं रख पाते क्योंकि वो दो हपते करते हैं और फिर उनको अपने अंदर कोई improvement नहीं नजर आता तो छोड़ देते हैं meditation इस तरह काम नहीं करता meditation एक रात का खेल नहीं है meditation बहुत powerful चीज है जब आप अपने साथ associate हो जाते हैं आपकी life में इसके benefit आने में समय लगेगा लेकिन आप मेरी बात पर विश्वास कर सकते हैं आप एक आदत बना लोगे हर रोज इसे करोगे तो आप पूरी तरह बदल जाओगे आप में कभी frustration नहीं होगा आप में कभी anxiety नहीं होगी आपको कभी stress नहीं होगा इसलिए इसे continue करते रहे अपने ध्यान को अपने focus को अपने सांसों पर लाते रहे और धीरे धीरे आपका ध्यान बढ़ने लगेगा और आप इसके अनुपम आनंद लेने लगोगे और एक समय आएगा कि आप अपने अंदर इतनी स्थिलता पाओगे कि आप के पास कभी भी कोई stress अगरा जाता है गहरी सांस मातर लेकर के अपने आपको relax कर पाओगे अपनी state of mind को शांत कर पाओगे और यदि ऐसा करने के बवजुद भी आपको meditation में कोई challenge आता है कोई शमस्या आती है तो आप मेरी अगली वीडियो जरूर देखिएगा जिसमें मैं एक guided meditation आपको दूँगा जिससे कि आप अपने आपको meditate करने में सफल होंगे इस वीडियो में इतना ही यदि आपने इस वीडियो में कुछ सीखा हो तो इस वीडियो को like कीजिएगा और share कीजिएगा उन लोगों तक जिनके जीवन में भी आप वाइदा करना चाहते हैं और यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो subscribe कीजिएगा और bell icon को ज़रू दुबाईएगा तक लेटेस्ट वीडियो आप तक आती रहें जय हिंद जय भारत आपका दिन शुब रहे